दोस्तों हम लोग आ गए power bi के पार्ट इलेवन में। हम बिल्कुल वहीं से शुरू करेंगे जहां पे हमने अपना पार्ट टेन को क्लोज किया था। आज हम सीखेंगे मल्टीपल फाइल्स को वन शॉट में power bi के अंदर कंसोलिडेट कैसे करते हैं। ओके, उसके लिए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं। मैं यहाँ पे स्क्रीन में आ गया हूँ। सबसे पहले मैं दिखा दूँ कंसोलिडेट फाइल होती कहाँ पे है। बहुत जनों को ये ऑप्शन नहीं पता, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म में जाएंगे, गेट डेटा में जाएंगे। गेट डेटा में जैसे ही गए मेरा क्वेरी एडिटर ओपन हो गया। अब यहां पे एक कंबाइंड फाइल लिखा हुआ आता है। यहां पे आप देख सकते हैं कंबाइंड फाइल। अभी के लिए ये हाईलाइटेड नहीं है। क्यों? ये तभी हाईलाइट होता है जब आप एक फोल्डर के अंदर से सेम मल्टीपल फाइल्स को कंबाइन करते हैं। मल्टीपल फाइल्स का मतलब उसके अंदर डेटा अलग अलग हो बट सबके हेडर बिल्कुल सेम होने चाहिए, रिमेंबर। तो ये आज हम सीखेंगे, बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही यूजफुल तरीका है फाइल्स को कंबाइन करने का। ओके, उसके लिए एक फोल्डर में चलते हैं। ये देखिए, ये रहा मेरा फोल्डर। यहां मैंने एक आप लोगों के लिए मल्टीपल फाइल करके एक फोल्डर क्रिएट किया है। फोल्डर के अंदर हमारे पास कुछ डेटा है, sample one, sample two. Let's take हमारे पास वीक ऑन वीक डेटा आता है, ठीक है। ये चार वीक का भी डेटा है, पांचवें वीक का आने वाला है, उसको भी हम डालेंगे। तो ओपन करके देख लेता हूं। वीक वन को ओपन करता हूं। वीक वन के अंदर ये सारे हैं, नेम्स हैं, budget, forecast, A S T calls and wrap time and so on and so forth, ठीक है। ये हमारे पास वीक वन का डेटा है। अगर वीक फोर में देखो, वीक फोर में भी डेटा का स्ट्रक्चर, मतलब जो उनके वैल्यूज हैं वो ऊपर नीचे हो सकते हैं, पर्सन ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट उनके हेडर बिल्कुल सेम रहेंगे। ये हमारे पास वीक फोर का डेटा है। अब इस पूरे के पूरे फोल्डर को कैसे कंबाइन करते हैं, चलिए इसके लिए हम चलते हैं अपने power bi के अंदर। power bi में आ गया हूं, हमें फोल्डर कनेक्ट करना है। यहाँ गेट डेटा में जाएंगे, मोर में जाएंगे, यहाँ पे लिखते हैं फोल्डर। वैसे आइडियली मुझे यही दिख रहा है, अगर नहीं दिखे तो यहाँ पे लिखना है F O L D E R, folder लिख के इसको कनेक्ट करना है और कनेक्ट। जैसे ही आप फोल्डर को कनेक्ट करोगे बोलेगा मुझे पाथ दो। अब उस फोल्डर का आइडियली मैं पाथ कहां से लाऊं? पाथ लाने के लिए आप सिंपल इसे ब्राउज कर दो कि भैया वो ना मेरे डेस्कटॉप में कहीं ना कहीं सेव है, ठीक है। डेस्कटॉप में चलता हूं, मैंने डेस्कटॉप में क्लिक किया, पाथ इलेवन, ये रहा मल्टीपल फाइल्स। मल्टीपल फाइल्स में मैंने क्लिक किया और ओके, ये वही पाथ है। अगर आपको ऐसे नहीं मिल रहा आप उस फोल्डर में जाके भी पाथ कलेक्ट कर सकते हो। मुझे यहां से मैंने ब्राउज कर दिया। अब मैं सिंपल ओके करूंगा। जैसे ही मैं ओके करूंगा, ये देखिए ये बोल रहा है उस फोल्डर के अंदर ना चार फाइल्स हैं। जी हाँ बिल्कुल चार फाइल्स ही है। मैंने कहा हाँ बिल्कुल यही है। मैंने कहा इनको कंबाइंड कर दो, या अगर अभी आप कंबाइंड नहीं करना चाहते, यहाँ पे कंबाइंड में भी आपके दो ऑप्शंस होंगे। ये देखिए यहाँ पे कंबाइंड लिखा है, मैं ड्रॉप डाउन में क्लिक करता हूँ, कंबाइंड एंड ट्रांसफॉर्म, मतलब इन चारों के चारों फाइल को एक में कंबाइंड करो और उसे ट्रांसफॉर्म मतलब क्वेरी एडिटर में ले जाओ, या तो इसे कंबाइंड एंड लोड करो, मतलब चारों के चारों फाइल को कंबाइन करो और क्वेरी एडिटर ना ओपन करके हमें यही फाइल शो कर दो।
या तो यहां पे एक और ऑप्शन है जिसमें लिखा है ट्रांसफॉर्म डेटा, मतलब अभी आप कुछ मत करो, इन चारों के चारों फाइल को उठाओ और मेरे क्वेरी एडिटर में ले जाओ। तो मैं क्या करता हूं, मैं कंबाइंड यहां से यूज नहीं कर रहा, मैं ट्रांसफॉर्म डेटा में क्लिक करता हूं। अब आप देखेंगे वो जो हमारे कंबाइंड फाइल का जो ऑप्शन था, जो कि ये रहा, ये ये डिसेबल्ड नहीं है, अब अनेबल हो चुका है। ये रही हमारी चार फाइल। अब इन चारों फाइल को हमें कंबाइन करना है। It's very simple now. अब इन चारों फाइल के यहां ना आपको एक कंबाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा कुछ यहाँ पे, ये जो डबल एरो डाउनवर्ड्स जो आते हैं ना, इनको हम कहते हैं कंबाइन। इनमें आप क्लिक करोगे तो ये चारों के चारों फाइल को ऑटोमेटिकली कंबाइन करने लग जाएगा। कंबाइन करने के बाद एक शीट ले आया, हमें पहली शीट को सिलेक्ट कर लेना है क्योंकि कंबाइंड करके लाया है। पहली शीट को सिलेक्ट कर देना है और ओके, ये फर्स्ट फाइल को आपका व्यू दिखाएगा और ये पूरे का पूरा कंबाइंड हो रहा है। यहाँ पे हमें सिंपल अप्लाई चेंजेस करने हैं, let's see. और ये अप्लाई चेंजेस के बाद ये पूरे के पूरे चेंजेस अप्लाई हो गए हैं, हमारे फाइल्स जो भी है वो कंबाइंड हो गई है। कंबाइंड का मतलब एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे एक, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने क्वेरी एडिटर में और ये देखिए चारों के चारों फाइल जितना भी उसके अंदर डेटा है वो सारे का सारा कंबाइंड। अब let's take एक और वीक का हमारे पास डेटा आता है जो कि फिफ्थ वीक है। क्या हमें ये स्टेप फिर से करना पड़ेगा? जी नहीं। मैं चलता हूं अपने उस फोल्डर में, मेरा फोल्डर है, मैं एक काम करता हूं इसी को मैं कॉपी करके पेस्ट करता हूं। इसका नेम मैं चेंज कर देता हूं, इसका name I will do it five और इसको फाइव करके इसके अंदर क्या ना नेम थोड़े से चेंज कर लेता हूं ताकि हमें ही पता लगे एग्जैक्टली सेम नेम ना हो। मैं यहां पे कर देता हूं राजवीर, यहां कर देता हूं रितु, यहां कर देता हूं कविता और यहां कर देता हूं रोहन। तो ये मैंने कर दिया। अब इस फाइल को हम सेव कर देते हैं। मैंने फाइल को सेव कर दिया। अब ध्यान से देखना, मैंने उस फोल्डर के अंदर let's take हमारे मेल पे एक फाइल आई, मैंने कॉपी किया और यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया। रिमेंबर उनके हेडर बिल्कुल सेम होने चाहिए। तो यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। ये रहा मेरा फिफ्थ फोल्डर। मैं चलता हूँ अपने power bi में। power bi में आपने कुछ नहीं करना, सिंपल एक रिफ्रेश करना है। जी हाँ, इस वाले मल्टीपल फाइल के अंदर था हमारे पास, ये रहा मल्टीपल फाइल्स। अब ये रहे हमारे सारे नेम्स। अब देखो मैं क्या करने जा रहा हूँ। मैं सिंपल इसमें आऊंगा, ऊपर होम में आता है रिफ्रेश प्रीव्यू। आपको simple refresh preview, refresh preview का मतलब जो हम देख रहे हैं सिर्फ वही फाइल रिफ्रेश करो, और रिफ्रेश ऑल का मतलब जितने भी यहाँ फाइल्स है सबके सबको रिफ्रेश कर दो। मैंने रिफ्रेश प्रीव्यू में क्लिक किया and within flick of a second ये देखिए पांचवी फाइल भी आपकी अपलोड हो गई है। उसके अंदर जो भी नेम्स थे वो सारे अपलोड हो गए, उसके अंदर जो भी डेटा था। एंड सी, इनके बेसिस में अगर आप कुछ भी कंबाइन करना चाहो बहुत इजीली कर सकते हो। तो ये रहा हमारा कंबाइंड फोल्डर, जो कि बहुत जने जो power bi यूज करते हैं उनको ये ऑप्शन नहीं आता, और जिन्होंने नया सीखा है आप लोगों के लिए वेरी गुड। आप प्लीज कीप ऑन लर्निंग, आप स्टॉप मत करना। power bi बहुत बूमिंग एप्लीकेशन है। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना, और इस वीडियो को जो भी power bi फ्री में सीखना चाहे उन सभी के साथ शेयर जरूर करना।